Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में Aiims Rishikesh bsc nursing 2022 की कट ऑफ देखेंगे। इससे पहले मैं AIIMS Bhopal, AIIMS Delhi, AIIMS Jodhpur का कट ऑफ अपलोड कर दी हूँ, आप जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो में बात करेंगे कि किस रैंक पे कितना मार्क्स था, ये भी बात करेंगे, क्योंकि मार्क्स जानना बहुत ज़रूरी है। जो लोग नहीं जानते बता दूँ, हंड्रेड मार्क्स का ये bsc nursing का एग्ज़ाम होता है। तो हंड्रेड में कितना स्कोर करेंगे आप तो आपको कॉलेज अलॉट होगा। तो इस वीडियो में first round, second round, open round तीनों की कट ऑफ देखेंगे कि Aiims Rishikesh का क्या रहा था bsc nursing का। तो सबसे पहले देखेंगे फर्स्ट राउंड का कट ऑफ। तो फर्स्ट राउंड में यूआर कैटेगरी वाले लोग को 405 रैंक पे सीट मिला है और 64.667 मार्क्स है। EWS 955, 55.00 marks है। OBC category 706 marks है, 59 मार्क्स है। SC category 1830 rank है, 46 मार्क्स है। ST category 2651 rank है, 40.667 मार्क्स है। आप देख सकते हैं कि फर्स्ट राउंड में Aiims Rishikesh में कितना कट ऑफ गया है और आपको कितना स्कोर करना है। अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो, आप प्रीवियस ईयर देखना चाहते हो कि कहाँ कैसा आता है क्वेश्चन, तो प्लेलिस्ट में है, आप जाके देख सकते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो आप उससे आइडिया लगा लेंगे कि किस तरह से आपको तैयारी करना है। मैं प्लेलिस्ट वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन में लगा दूंगी, आप जाके देख सकते हैं। उसमें हर सब्जेक्ट का मैं कुछ प्रीवियस ईयर अपलोड की हूँ, आप देख सकते हैं और आपको आइडिया लगा सकते हैं कि कि, किस तरह से क्वेश्चन पूछता है। और फिर बात करेंगे सेकेंड राउंड की। तो सेकेंड राउंड में Aiims Rishikesh में UR category 835, marks 56.667, EWS 1376 rank, marks 50, OBC category 11067 rank, marks 53, SC category 2699 rank, marks 40.33 और एसटी कैटेगरी में सीट अलॉट नहीं हुआ है। इस बार बहुत सीटें वैकेंट रह गई है क्योंकि क्वालिफाई मार्क्स भी नहीं ला पाए हैं लोग। तो क्वालिफाई मार्क्स कितना है नहीं है आप जाके देख सकते हैं वीडियो में। निगेटिव मार्किंग है क्या है, एग्जाम पैटर्न मैं सब अपलोड कर दी हूँ। अब बात करेंगे ओपन राउंड की। तो ओपन राउंड में रैंक है 1365, यूआर कैटेगरी में 50 मार्क्स है। फिर ईडब्ल्यूएस में कोई सीट अलॉट नहीं हुआ है। ओबीसी 1463 रैंक है, 49 मार्क्स है। एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी में कोई सीट अलॉट नहीं हुआ, आप देख सकते हैं वैकेंट रह गए। तो इसलिए क्वालिफाई मार्क्स ज़रूर स्कोर करें ताकि आपको सीट मिल जाए अच्छे से। तो पढ़ाई करते रहें, ज़्यादा क्वेश्चन फार्मूला बेस्ड ही रहते हैं, तो इसीलिए आप कंसेप्ट अच्छे से क्लियर करें, अच्छा से स्कोर हो जाएगा। और टेन मार्क्स का जीके रहता है तो वो तो आप नहीं भी पढ़ोगे तो हो जाएगा। आप नाइन्टी मार्क्स के लिए पढ़े, नॉर्मल जीके रहता है जो आप सॉल्व कर दोगे। अगर आप जीके का भी क्वेश्चन देखना चाहते हैं सैम्पल में, तो मैं एक प्रीवियस ईयर जीके अपलोड की हूँ, आप जाके देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कमेंट में मुझे बताएं कि अगला आपको किस एम्स का वीडियो चाहिए। Bye bye.